हेलो एंड विल्कम तो माई चैनल्स वी एस एजुकेशन्स हब मैं इन दस वीडियो आई एम हीर टो डिसकस एस्बीए क्लग प्री 2020 जैसा कि आप सभी मालूम है अभी जो एक्सिप्ट से हुआ था फर्स्ट डिसिप्स का अच अब अपन इस वीडियो में डिसकेशन्स यानि क अग्याइं क्याक्या टॉपिक्स भृत टॉपिक्स हुए था इंग्रिश में क्या हैं टाकि जिन्नका भी ऑक्र्स प्रेज किरें मैं एक्जाम से अपकमिंग स्प्ट समय या अपकमिंग स्टेन जो भी टेश है उज में एक्जाम सो उनके लिए एक तरह से बहुत ही यूजफूल और बहुत ही इंपॉर्टेंट है तो प्लीज ध्यांचे दिखिएगा अगर आपने एक्जामस दिया हैं 100% तो प्लीज ध्यांच करेंगे ओकी स्टार्ट करता हूं सेशन्स विदाउट टाइम वेश्टिंग्स एन विफोर एट अगर आप चैनल्स पे न्यूँ हैं फर्स्ट टाइम शो देख रहे हैं तो प्लीज फर्स्ट अफोल्स सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको इस टाप के वीडियो मिलते रहे है एंट इस वीडियो को सेर जरूर कीजिएगा अपने ओलवर फ्रेंट्स में ग्रूप्स में जहां भी अपने रीच हैं ताकि स्टुडेंट्स इनका एक्जाम्स होना है उनकी हेल्प हो पाएं अच्छा लगए तो लाइक भी कर दीजिएगा ओकी पर्टिकुलर सब्जक् देखिएगा पूरा का पूरा वीडियो बहुती अच्छे कुश्चंस भी हैं अच्छे लिवल पर कुश्चंस भी आएं थे अच्छे लिवल पर अनलेशिस भी अपन करेंगे ओकी स्टार्ट करता हूं वन बाइवन आपने कर लियों को सब्सक्राइब देखिए फर्ष्ट अपने बात करता हैं इंगलेश पार्टिकुलर देखिए इंगलेश में बहुत सब्सक्राइब नहीं आपाते हैं देखिए इंगलेश में मांक्स कैसे आएंगे आज का पेपर अपने कंपार करें तो बहुती थोड़ा सा कह सकते हैं moderate level का easy to moderate अपने कह स अगर आपने दिया है एक्जम्स तो रेडिंग का एक कुशन्स अपको पूरा कपूरा पैसेश इट कुशन्स इसमें पूछे गए थे कुछ वर्स भी आये थे जो सिराउनिम्स अन्टनिम्स के पूछे गए थे वह वर्स में आपको बताऊंगा प्लीज बने रहेएगा और और देखिए पर्टेकुलर मेरे को जो टॉपिक पता चला है राइट जो किसके बिस्टेश पर टॉपिक था तो यह आपके जो मॉस्क्यूट है जो मच्छर के काटने क्या प्रोटेक्शन्स हो सकते हैं वो इससे रेडिटेड आपका पूरा कपूरा पैसेश था आई रिप आई पता है कि कि अधार यही पूछा गया था ओकी वड्यूट युजजश के दो कुशन्स आपको फुशे गये थी नहीं पूछा गया था सेंटन्स रियायज्मेंट राइट पैरा जबागल अबशिट नहीं उनली फोड्स एक सेंटन्स ही गया उसको अरेंज्मेंट आप को करना था clear यह आपकी टूटल्स फाइब कुश्चिंज थे नेक्स्ट अपका था एरर का कुश्चिंज एरर के फाइब कुश्चिंज थे बिलकुल इजी कुश्चिंज थे इता ज्यादा टफ नहीं थे इजी कुश्चिंज थे डूएबल थे स्पैलिंग एरर के पांच कुश्चिंज थे बहुत इंपॉर्टेंट मैं रागुलर वस्चिंज पर वीडियो लेता हूँ जिसमें वोकल्बरी का शल्स होता है मौर्निंग में जो स्टूडेंट्स रागुलर हैं सब्सक्राइबर है मे स्ट्रीड आउट करते हैं पासस पड़ते हैं तो हंटिद परसेंट फ्लोस टेस्ट भी आपके लिए डूएबल था क्योंकि एक तरसे जो वेदर के कंडिशन से उसके बिश्चिंज पर क्लोस टेस्ट दिया वहाँ था तो यह ओल और पुरा पुरा पर पर पडिकुलर आप सब्सक्राइब के इंग्लिस से था एंग्लिस में मेरे अकॉर्डिंग्स अब अगर 22 प्लस 22 प्लस अपने अटेम्ट किया है तो डैडिस था सीफ अटेम्ट है 100 पर सेंट क्योरेशी के साथ ओकी तो यह को पूरा अगर आपने एक्जाम्स दी है इंसे अलग कोई भी हो तो इस गमड़ाइब कीजिएगा की अगरी मोगन चलता हूं नक्स्ट पर आपके वर्स देख लिजिए इंग्लिस में क्या क्या वर्स पूछे गए थे जो से उसके मिज्व में से स्पैल्ट है स्पैलिंग एक यह कुश्यंस पूछे गए थे जो मेरे को पता चला है बदाया है इस टुदेंटस ने ओकी एक इंगे होश्टायल स्फर्स पूछा गया था यह फर्स वर्स से आपके सामने होश्टायल से एन्ड लाइंड से वर्स ने फैल्ट बैल्ट एट फैल्ट में फोर्ट है बैलन्स और फोट वोल्स बहवियर ऐनिमोस्टी है यह आपके पूछे एनिमी होता है जिसको बोलता है हो श्टाइल्स वेग आपको बहुत इच्छा वोट से वीग बहुत बार बता चुका हम वोकेबरी शेसंस में अपसीक्यूर अंबिग्यूस अश्पष्ट हो क्लियर नहीं हो उनक्लियर हो उसको कहते हैं वेग ओकी फैल्ट एनगी किसी जिसको महसूस करना राइट का मतलब होता है आपका महसूस करना ओकी तो आई होब क्लियर हो कुछ भी पूछा हो सब्सक्राइब मेरे साबसे माइडियर आपको आई नहीं दी रहा हूँ क्यूंकि एनिमोष्टी दिखने में ऐसा सहीर आई अगर नहीं हो तो तो दिखने में अच्छा लगता है सही लगता है इसकी यही है इसका मतलब वोटर द्वीज की भावना इट्सिया से किसी को देखना उसको बोलता है तो यह पूरे के पूरे सेवन वोट्स थे स्क्रिंशोट लेना चाहिए तो ले सकते हैं अगर अलगा की इंग्लिस का यही था तो प्लीज कमर्णों के टाइप करें कोई भी बूट्स अब को याद हो कमर्णों के टाइप करें अच्छा लग रहा है सेज़नस हलफूल लग लग लाए तो प्लीज सेर जरूर करें ओकी नेक्स्ट आई जाई है क्वांटिट्यू अप्टिटूट इट्वेंस आपके मैंच यह बहुत ही अच्छा से एक तरजी पे एक अच्छे कुश्शनस इसमें दिये गए थे एक्जाम्स में क्या था देखिए फर्स्ट अपोल्स आपके सिंपलिफिकेशन के 10 कुश्शन थ गई थे इई बहुत ही इजी थे डियाए का कुश्शनस था पांच कुश्शनस स् टेबूलर डियाई त्वे-ट्याई कर आया हैं कल का वीडियो से इसने देक्शा है 100 इसकुश्शनस को पेल्बगल अच्छ बंपल अच्छे पूछे गए थे पर्टेकुलर क्या टॉपिक्स था बोटन स्ट्रिम एसाई सी आई टाइम एंड बग और प्रॉफिट एंड लोज और एवरेज की कुषिंस यह आपके टॉपिक में इस पर कुषिंस पूछे गए थे कुषिंस आएंगे तो मैं आपको शॉल करवा दूगा अच्छे लवल पर ससंस प्रॉइड कर दूगा तो यह के पूरा का पूरा अपकी क्वांटिट्यू अप्टिट्यूट का पूरा का पूरा एक तरह से कह सकते हैं एक्जामस में आया हुए इस टॉपिक से कुषिंस आये थे जिरिंका एक्जाम से नेक्ष्ट तो प्रीज ध सेकेंड फूर्थ apk यह की पूरे के पूरे नंबर स्कीस ती यह आपका जोआपके क्वांटिक एक्वीशन्स यह उसके वाशीच पर थी एकस के स्क्वायर है वाई का स्कुर बराबर सिक्ष्टिफ़ ओइ बहुत अच्छी एक्वाणिक एक्वेशन्स रोह से यह पूछा रूट 125 यह एक्स का स्क्वेर 25 था यह यह क्यों पूछा गया था ऐसे कुछ कुछ पूछे गए थे ओकी तो प्लीज नोट के लिजिए का अच्छे से उसको याद नहीं थे तो जो बताया मैंने आपको यहाँ पर नोट कर दिया है क्लियर हुआ समझ माँ कोई भी चीज आपको पूछ नहीं है तो कमेंड मुक्स में टाइप कर से हैं और इसके आंसर आप کमेंड मुक्स में टाइप кीजिएगा इसके आंसर ची हो गा कुछेंज का जो नंबर स्री से हैं सारी कि सारी तो प्रीज आंसर जरूर दीजेगा next पर चलते हैं maths के सारे के सारे यही थे अगर आपके प्स भी आपने exams दिया है कोई भी questions आपके पास है आपको याद है कि यह number zari zari GitHub यही था मैंने ऐसे questions pattern कर आया playlist में जाकर देख सकते हैं बिल्कुल exitage pattern पर कर आया है मैं आपको shawl करूँगा तो बताऊंगा ओकी अलग से सेसंस प्रोवाइड करूँगा आपको ओकी आप आंसर दीजेगा अगर आपने दिया है तो प्लीज कमान वक्स में टाइप किजीगा कि सर्फ यह कुशन्स आये थे एजटी यही कुशन्स पूछे गए थे तो प्लीज आयो होब अपने सेर भी किया होगा सेर जरूर करें ताकि स्टुटेंट पहुच पाए जिनका एक्जाम से उनकी एक तरह से हल्प हो पाए अब आये नेक्स्ट पर आपका रिजनिंग्स अबिलिटी डिजनिंग्स अबिलिटी आपके पॉजल्स पूछी गई थी जैसा कि मैं regular कहता हूँ three sets आपके पॉजल्स गारंटे है पूछे जाएंगे फिप्टीन कुशन्स आपके पॉजल्स की हो गई सर्कल का था फ्लोर बेश्ट फिर था और डेबल्स का पॉजल्स था एट पीपल्स अपके फ्लोर बेश्ट मेंने सर्कुलर में इंसाइट पू तो बचे गए थी बाएं से बताई यह नंबर है कि एकुलिटी के पांच कॉशन्स भेर एजी थे जैख आपके पांच कॉशन्स थे यह क्या दू अपकी ओनले फ्यू के कॉशन्स उसमें थे उसमें थे तो कुशन्स थे मिसलेनिस बडेकुलर इक वर्ड्स दे दिया उसमें बदाए कौन सा पर सही जगर परिस्थित है कि इधर से दायें से काउंट करें यह सारा कुछ इसमें मिसलेलियंस में था तो यह पूरा का पूरा प्रिजिलिंग का भी एक तरशे पूरा पूरा अनलेसिस था और इसके अलावा अब कोई भी हो टाइब कीजिएगा कोई भी आपका डौट सो कोई भी आपके अक्वारी हो सरी एक्वारी है यह चीज नहीं समझ माई यह कमेंड मुक्स में जरूर टाइब कीजिएगा और अगैंस प्लीज जो नंबर स्रिज मैं ने दी है बताई है उसकी जो आंसर आप का भी एक्जाम्स होना है उन सभी को बैस्ट अफ्लक मेरा ओकी अच्छे शेक्जाम्स दीजिए क्योंकि देखिए अवर और इसका बता देता हूं यह इजी टू मोडरेट पीपर था इसा नहीं है कि जी था अपन कहा है नहीं सकते अगर आपने इसमें 75 प्लस 75 प्लस अटे सब्सक्राइब जरू कीजिएगा चैनल को ताकि सब्सक्राइब जरू कीजिएगा तकि स्टूडेंट तो पहुंच है जिनका भी एक्जाम्स है उनकी हल्प हो बाए वहाँ भी देख सा है तो थैंक यू सो मजब आपने इंजोई किया होगा सेसंस को अच्छा लगा वो सेसंस को मेरी महनत आपको अच्छी लगी होगी प्लीज लाइक देविडियो शेर ड़ीओ और सब्सक्राइब झाल